तो फ्रूट के फेस मास्क हमारी तच्छा को बहुत सारे बेनफित देते हैं। इनसे तच्छा में ग्लोव और फ्रेस्णस बनी रहती है। आज की वीडियो में शेयर करने जा रही हैं ब्लैक ग्रेप्स यानि काले अंगूर के टेन फेस मास्क या फेस पैक। ब्लैक ग्रेप्स में तवचा को लाब पहुचाने वाले एंटी अक्सिदेंट्स और मिंजल्स पाय जाते हैं जो तवचा को हेल्दी बनाते हैं ब्लैक ग्रेप्स फेस मास्क लगाने से तवचा का टेक्स्टल इंप्रूव होता है इसको तुचा में लगाने से तुचा की डननेस खतम होती है फेस मास को लगाने से तुचा हेल्दी, सौफ्ट और ग्लोइंग होती है ये होम में ब्लैक ग्रेप फेस मास बनाने में भी आसान है इन फेस मास को बनाने की सबी चीज़ें घर में मिल जाएंगी आप अपनी सुब्दक निसार इन फेस मास को बना सकती है लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक फ्रेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें उसके बाद जो बेल बटन आती है उसको भी आल पन आउन करें मैं इस चैनल में अलग अलग तरहें के वीडियोज अपलोड करती रहती है तो चलिए शुरू करते हैं ये ग्रेप फेस मास्क एंटी एजिंग का काम करता है इसको रेगुलर लगाने से तोचा में अच्छा पर्क दिखता है तोचा का टेक्स्चर इंप्रूब होता है और इसकी ब्लो करती है ये वाला ब्लैक ग्रेप पेस मास्क बनाने के लेना है दो चम्मच ब्लैक ग्रेप जूस एक चम्मच कैरट यानि गाजर का जूस एक चम्मच राइश फ्लॉर यानि की चावल का आटा इसमें आदर चम्मच से थोड़ी कम मिल्क क्रीम या मलाई डालेंगे मिल्क क्रीम आप अपनी तोचा के अनुसार ही मिलाएं एक चम्मच दही इस फेस मास्क को बनाने के लिए मिल्क क्रीम आप अपनी तोचा के अनुसार ही मिलाएं अगर आपकी तोचा ड्राई है तो आप इतनी क्रीम लें अगर आपकी स्किन ओयली है तो आप एक या दो ड्रॉप के हिसाब से ही मलाई या क्रीम मिलाएं या फे मलाई या क्रीम नहीं डालें अब इन सब को अच्छी तरह से मिला लें तयार फेस मास्क को अपने फेस और नेक में 30 मिनट के लिए लगा करके रखें 30 मिनट के बाद फेस मास्क को हलके गुंगने पानी से साफ करें उसके बाद नार्मल पानी से चेरे को धो लें अब जो फेस मास्क मैं बताने जा रहे हूँ वो तवचा की ओईल को कंट्रोल करता है अगर आपकी स्किन ओईली है तो आप ये फेस मास्क ट्राई करें इस फेस मास्क को बनाने के लिए लेना है तीन चार ग्रेप्स का पल एक चम्मच मलतानी मिट्टी पाउडर आधा चम्मच रोज वोटर यानि गुलाब जल आधा चम्मच लेना है लेमन जूस यानि नीपू का रस इन चारो चीजों को अच्छी तरह से मिला करके फेस मास्क तयार कर लें इस फेस मास्क को 15 मिनट फेस और नेक पर लगा करके रखिए 15 मिनट के बाद फेस पैक को साफ कर लीजिए चमकदा प्रज़र के लिए ये एक अच्छा फेस मास्क है इस ब्लैक ग्रेप्स फेस मास्क को बनाने के लेना है दो चम्मच ब्लैक ग्रेप्स का पल्प दो चम्मच टमेटो पल्प इन दोनों को मिला करके 15 मिनट के लिए अपने फेस पर लगा लीजिए 15 मिनट के बाद फेस मास्क को साफ कर ले ब्लैक ग्रेप्स और टमेटो का ये फेस मास्क तुचा को चमकदार बराने के साथ साथ संटैन को भी दूर करने में हेलपफुल है फेस मास्क को साप करने के बाद अपना मास्टराइजर जूरूर लगाएं इस black grapes face mask को बुडाने कि लेना है दो चम्मच अंगूर का पल्प साथ ने मिले एक या दो फाक कीवी की कीवी को मैस करके इसमें मिला ले इसके छोटे काले बीज को नहीं हटाना है कीवी के छोटे काले बीजों को नहीं हटाना है ब्लैक ग्रेप्स और कीवि की मातरा बराबर लेनी है इन दोनों को मिला करके अपने चेरे में लगा ले इसको 20 मिनट तक अपने चेरे में लगा करके रखे 20 मिनट के बड़ फेस मास्क और पानी से साफ कर ले ये भी एक अच्छा fruits फेस मास्क है इस face mask को बनाने के लिए 3-4 grapes को mask कर ले उसमें 2 पीज एपल यानि safe की मिला ले एपल को कदूकस कर ले या फिर दोनों को blender में डाल करके blend कर ले एपल और grapes के इस face mask को 20 मिट तक अपने चेहरे पर लगा करके रखे 20 मिर्ट के बाद एपल ग्रेप फूट फेस मास्क को चेहरे से साप कर लिजी इसको नार्मल पानी से वास करें एपल ग्रेप फूट फेस मास्क से तुचा को कई सारे न्यूट्रियंट्स मिलते हैं यह तुचा की नेच्रिल ग्लो को बढ़ाता है इस ग्रेप फेस मास की DIY बनाने के लिए लेता है चार काले अंगूर यानि ब्लैक ग्रेप और एक इस्ट्रावेरी अंगूर का पल्प निकालने इस्ट्रावेरी को मैस कर ले और दोनों को मिक्स कर ले तैयार फेस मास को अपने चेहरे में 20 मिनट तक लगा करके रखें 20 मिनट के बाद हलके गुन्गने पानी से चेहरे को वास कर लें गुन्गने पानी से वास करने के बाद एक बार नार्मल पानी से भी चेहरे को धोई इस Black Graves Face Mask को बनाने के लेना है चार अंगूर यानि Black Graves एक चमच करड यानि दही तीन चार ड्रॉप्स लेमन जूस यानि नीवू करस अंगूर को मैस करके उसका पल्प निकाल ले और फिर इन तिनों को मिला करके Face Mask बना ले इसको ब्रेस या उंगलियों की सहायता से अपने फेस और नेक में लगाए फेस मास्क को 20 मिनट तक फेस पर लगाकर के रखना है उसके बाद फेस को पानी से साफ कर लीजिए ये वाला फेस मास्क बनाने के लिए लेना है दो चम्मच ग्रेप जूस और दो चम्मच हनी यानी शहद इन दोनों को अच्छी तरह से मिला ले तैयार हनी ग्रेप फेस मास्क को अपने चेहरे में 20 मिनट तक लगाकर के रखे 20 मिनट के बाद चेहरे को पानी से धोली जिए फेस मास्क को निक में भी ज़रूर लगाए त्वच्चा में निखार के लिए आप इस तरह से भी ग्रेप फेस मास्क बना सकते हैं यह है पपाया ग्रेप फेस मास्क इस ग्रेप फेस मास्क को बढाने के लेना है पाच्छे काले अंगूर और दो तीन पीस लेना है पपीता के यानि पपाया के अब इसमें एक या दो चम्मच रोज वाटर मिला लें और फेस मास्क तयार कर लें पाया ग्रेप फेस मास्क को फेश और नेक में 20-25 मिनट तक लगा करके रखें इस 25 मिनट के बार फेस मास्क को नार्मल पानी से वास्ट कर लिए गर्मियों के मौसम में धूप और चलने वाली गर्म हवाएं इसकिन के एसेंसियल न्यूटियंट्स को खतम कर सकती है तेज धूप के कारण सन्बन की प्राबलम भी आम है सन्बन से अराम पाने के लिए अंगूर को मैस्क करके फेस मास्क की तरह चेहरे पर लगा ले इस चेहरे में ताजगी निखार और चमकदार तचा के लिए आप ये फेस मास्क की तरह लगा सकते है वैसे तो ये DIY face mask शौम में है लेकिन face mask को जब भी अपने face पर लगाएं तो उससे पहले अपनी तचा में patch test जरूर करके देख लें अगर आपको कोई चीज suit नहीं करती है तो उसको अपनी तचा में नहीं लगाएं तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तो मिलते हैं तो मिलते हैं तो मिलते हैं